Morning all of you. नई सोच नई दिशा में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आपको पता है कि हिमाचल सामान्य ज्ञान के हम 9 अगस्त तक 300 प्रश्न की एक जो टेस्ट सीरीज है वो कर रहे हैं और उन्हीं क्वेश्चन को किया जा रहा है जो कि एग्जाम में आ सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरी देखें, स्किप ना करें। जैसे 300 क्वेश्चन पूरे होते हैं तो आपको इसका ऑनलाइन टेस्ट का लिंक दी जाएगा और साथ में इसकी पीडीएफ और साथ में मॉक टेस्ट भी दी जाएगा। तो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा पहला क्वेश्चन। जैसे कि आपको पता है कि डेली छः बजकर तीस मिनट पर hp gk की क्लास होती है, एक टेस्ट सीरीज चलाई जा रही है तीन सौ क्वेश्चन की नौ अगस्त तक। जैसे नौ अगस्त तक तीन सौ क्वेश्चन पूरे होते हैं तो आपको इसका ऑनलाइन टेस्ट का लिंक दिया जाएगा, साथ में इसकी पीडीएफ भी दी जाएगी। तो आशा करता हूँ कि प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें और जो नए हैं वो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको ऐसे ही मिलती रहे। तो ये रहा पहला क्वेश्चन। यमुना नदी उत्तराखंड में बहने के बाद हिमाचल के सिरमौर जिले में कहाँ प्रवेश करती है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। सबसे पहले यमुना नदी उत्तराखंड में बहने के बाद हिमाचल प्रदेश के किस जिले में प्रवेश करती है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो ये करती है ताजेवाला बांध में। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि इसका उद्गम स्थल क्या है तो आप बता सकते हैं कालिंद पर्वत यमुनोत्री, ये इसका उद्गम स्थल है। पुराना नाम क्या है इसका, इसकी लेंथ कितनी है, वो हम पहले इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। किस दर्रे को शिंगोला के नाम से भी जाना जाता है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। किस दर्रे को शिंगला के नाम से भी जाना जाता है, शिंगोला के नाम से भी जाना जाता है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। दर्रे से जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को पूरी देखें, स्किप ना करें। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन मिलेंगे जो कि आपको एग्जाम में आ सकते हैं। वही क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं, फालतू के क्वेश्चन नहीं करवाए जा रहे हैं। तो वीडियो को अच्छी लगे तो प्लीज शेयर जरूर कीजिए। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो ये आपका जास्कर दर्रा। आप मुझे ये बताओ कमेंट बॉक्स में जो जास्कर दर्रा है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है। नेक्स्ट बात करें तामसर दर्रा। अगर तामसर दर्रा है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए, आपका कांगड़ा में।
तामसर दर्रा। अगर हमटा दर्रा की बात करें तो ये कुल्लू और लाहौल स्पीति के बीच में स्थित है। नेक्स्ट बात करें चंद्रखेरनी दर्रा, तो ये भाई हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि चंद्रखेरनी दर्रा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है, तो ये आपके कुल्लू में। तो ऐसे क्वेश्चन जरूर बनेंगे एग्जाम में, तो वीडियो को ध्यान से देखें, स्किप न करें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, कुल्लू राजाओं की पुरानी राजधानी कहाँ थी जहाँ से उनकी बारह पीढ़ियों ने शासन किया था? इसमें से आपको बताना कि जो कुल्लू की राजधानी थी वो कहाँ थी, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। कुल्लू राजाओं की पुरानी राजधानी कहाँ थी जहाँ से उनकी बारह पीढ़ियों ने शासन किया था? बारह पीढ़ियों ने शासन किया था। आपको बताना कि ये राजधानी कहाँ थी, कुल्लू राजाओं की राजधानी कहाँ थी, पुरानी राजधानी। देखते हैं आप कितनी तैयारी कर रहे हैं हिमाचल एग्जाम के लिए। तो इस चैनल के माध्यम से आपको हर रोज रात को नौ बजकर पंद्रह मिनट पर जितने भी आपके ओल्ड क्वेश्चन पेपर होते हैं वो उपलब्ध करवाए जा रहे हैं, साथ में आपको एक्स्ट्रा भी बताया जा रहा है। और मॉर्निंग में आपको अब डेली छः बजकर तीस मिनट पर क्लास मिल रही है hp gk की। आपको पता है कि जैसे दस या बारह क्वेश्चन डेली डा, डाले जाएंगे, तीन सौ क्वेश्चन डालेंगे नौ अगस्त तक। उसके बाद आपके क्लर्क के एग्जाम के और भी अन्य एग्जाम होंगे तो हम एक हज़ार क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट करेंगे। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका होगा जगत सुख कुल्लू राजाओं की पुरानी राजधानी थी। किसकी? कुल्लू राजाओं की पुरानी। उन्होंने कितनी पीढ़ी तक शासन किया था? उन्होंने बारह पीढ़ियों तक शासन किया था। क्वेश्चन से भी आपके आंसर बन रहे हैं और क्वेश्चन बनाना सीखिए। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सतधारा ठंडा झरना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? सतधारा ठंडा झरना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। जो सतधारा ठंडा झरना है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो झरने से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं आप अच्छे से पढ़ें और इस चैनल के माध्यम से आपको हम जरूर करवाएंगे। तो ये आपके चंबा में सतधारा ठंडा झरना, इसे भी आप याद रखें, ठंडा झरना डलहौजी में स्थित है, इसे भी आप याद रखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, टापरी गर्म झरना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? जो टापरी गर्म झरना है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। टापरी गर्म झरना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं, अच्छे से स्टडी करें आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए। जैसे जुलाई मंथ खत्म होगा तो इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको hp gk का करंट अफेयर भी ऑनलाइन देखने को मिलेगा और उसका ऑनलाइन लिंक भी आपको दिया जाएगा। तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर तो जरूर करें आप। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं, टापरी गर्म झरना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये आपके किन्नौर में।
ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। सन 1985 में किस देश की तकनीक के उपयोग द्वारा पालमपुर में मशरूम विकास परियोजना का आरंभ किया गया था? तो इसमें से आपको बताना है कि जो 1985 में किस देश की तकनीक के द्वारा पालमपुर में मशरूम विकास परियोजना का आरंभ किया गया था। तो पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, फ्रांसीसी, इसमें से आपको राइट आंसर बताना है। यहाँ से पता चलेगा कि आपकी कितनी तैयारी है। ऐसे क्वेश्चन आपके एचएस में पूछे जाते हैं, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं, जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका होगा डच ने। क्या किया था उन्होंने 1985 में इसकी तकनीक के कारण जो पालमपुर मशरूम विकास परियोजना का आरंभ किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? डच के द्वारा। तो ऐसे क्वेश्चन आपके एचएस और अलाइड में पूछे जाते हैं। तो कोई फालतू क्वेश्चन नहीं करवाएंगे हम आपको, जो इम्पोर्टेंट है, जो एग्जाम में आ सकते हैं उन्हीं को करवाया जाएगा। ये रहा next question, the lady of Keylong glacier Himachal Pradesh के किस जिले में स्थित है? The lady of Keylong Himachal Pradesh के किस जिले में स्थित है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। The lady of Keylong glacier Himachal Pradesh के किस जिले में स्थित है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताना आपको। तो ये आपके लाहौल स्पीति में कौन सा ग्लेशियर है? The lady of Keylong glacier. तो आप क्वेश्चन को अच्छे से समझें और ध्यान से पढ़ें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, नैनसर झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? नैनसर झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं आप झीलों से कितनी जानकारी रखते हैं। नैनसर झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। कुल्लू, किन्नौर, लाहौल स्पीति, सिरमौर, चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे, राइट आंसर आपको बताना है। तो ये आपके कुल्लू में कौन सी नैनसर झील कहाँ पे स्थित है? कुल्लू में। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, जुग्गा आंदोलन संबंधित था। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। जुग्गा आंदोलन संबंधित था, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। सिरमौर से, शिमला से, बिलासपुर से, कुल्लू से। देखते हैं सबसे पहले किसका रिप्लाई आता है। तो ये आपका बिलासपुर से। आप मुझे ये बताएं कि जो जुग्गा आंदोलन हुआ था बिलासपुर में वो कब हुआ था? इसका आप मुझे अभी बताएं कब हुआ था जुग्गा आंदोलन बिलासपुर में। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, महिमा पुस्तकालय कहाँ पर है? तो इसमें से आपको बताना कि जो महिमा पुस्तकालय है वो कहाँ पे स्थित है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? महिमा पुस्तकालय कहाँ पर स्थित है? तो ये आपके नाहन में। कौन सा सबसे पुराना पुस्तकालय है हिमाचल प्रदेश का? नाहन के सिरमौर में। नाहन के सिरमौर में, जो वहां का राजा था अमर प्रकाश।
अमर प्रकाश वहाँ का राजा था अमर प्रकाश। उसने अपनी पुत्री के नाम पर महिमा पुस्तकालय रखा था, जो कि हिमाचल प्रदेश का सबसे पुराना पुस्तकालय है। और अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि इसने कब से लेकर कब तक शासन किया था, तो 1911 से लेकर 1933 तक इसने शासन किया था। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि इसकी मृत्यु कब हुई थी, तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। किसी भी टॉपिक को पढ़ने से पहले आपको उसके बारे में अच्छी जानकारी होनी चाहिए। तो इसकी मृत्यु हुई थी नाइनटीन उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में, 1933 ईस्वी में इसकी मृत्यु हुई थी। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि इसकी मृत्यु कहाँ हुई थी, तो इसकी मृत्यु हुई थी ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में इसकी मृत्यु हुई थी। 1933 ईस्वी में इसकी मृत्यु हुई थी। अमर प्रकाश के, अमर प्रकाश की जो पुत्री थी महिमा पुस्तकालय के उसके नाम पर यह नाम रखा था। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? तो इसमें से आपको बताना है कि जो हिमाचल प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन थे, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। हिमाचल प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? तो प्लीज जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो ये थे न्यायाधीश टी वी आर टाटाचारी। अगर इसके बारे में बात करें तो इसने जो इसको बनाया गया था पाँच साल के लिए लोकायुक्त, वो कब बनाया गया था? कई बार एग्जाम में ऐसे ही पूछ लिया जाता है। तो 1983 से लेकर 1986 तक भी लोकायुक्त रहे थे हिमाचल प्रदेश के प्रथम, उन्नीस सौ तिरासी में इन्हें बनाया गया था। अगर नेक्स्ट बात करें श्री एन सी मेहता, तो ये श्री एन सी मेहता जो हिमाचल प्रदेश के प्रथम आयुक्त थे, प्रथम मुख्य आयुक्त थे। अगर नेक्स्ट बात करें न्यायमूर्ति हमीदुल्ला बेग, तो ये हिमाचल प्रदेश के प्रथम, प्रथम न्यायाधीश थे। आप मुझे कमेंट में ये बताएं कि वर्तमान समय में हिमाचल प्रदेश के न्यायाधीश कौन है। अगर डॉक्टर यशवंत सिंह परमार की बात करें तो ये भी हिमाचल के फर्स्ट हमारे सीएम थे, मुख्यमंत्री। तो ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में बनेंगे, तो कोई भी फालतू क्वेश्चन आपको इस वीडियो के माध्यम से नहीं करवाया जाएगा, जो भी एग्जाम में आएंगे उसी को करवाया जाएगा। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश में प्रसिद्ध राधे श्याम मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि जितने भी आपके मंदिर हैं इस यूट्यूब के चैनल के माध्यम से, जितने भी आपके चाहे करंट अफेयर हो चाहे यूट्यूब के जरिए जितने भी आपके ओल्ड क्वेश्चन पेपर करवाए जा रहे हैं, मंदिर से हर एग्जाम में क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। तो जल्दी से आपको बताना है कि राधे श्याम मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है। तो ये आपके बिलासपुर में, कौन से डिस्ट्रिक्ट में? बिलासपुर में। तो ऐसे क्वेश्चन बनेंगे आपके एग्जाम में, तो वीडियो को जरूर देखें, स्किप ना करें और शेयर लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।
तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि ऐसी नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।